Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक Penny Stock की, मालामाल कर दिया। लेकिन एक बात मैं आपसे कहूंगा कि आप ऐसा तो बिल्कुल कह ही नहीं सकते कि स्टॉक के बारे में आपको पता ही नहीं था, क्योंकि ये स्टॉक छुपा हुआ स्टॉक जरूर है, लेकिन अगर आप हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर्स हैं तो आपको इस स्टॉक के बारे में जरूर पता होगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, छुपा हुआ स्टॉक जरूर है, लेकिन कभी आप कंपनी के प्रोडक्ट्स को देखते होंगे और जिनके घर में डायबिटीज वाले लोग और वो शुगर चेक रेगुलर बेसिस पे करते होंगे तो इस कंपनी को जरूर जानते होंगे। तो चलिए बात करते हैं स्टॉक की डिटेल में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और साथ में कोरोना वाली अपडेट जरूर करूंगा, ख्याल रखिए अपने नियर एंड डियर वंस का और लोगों की मदद भी कीजिए। अभी के टाइम पे क्रिटिकल टाइम चल रहा है जरूर, तो इसीलिए बिल्कुल लाइटली नहीं लेना है, साथ के साथ अलर्ट रहना है और मेंटली प्रिपेयर्ड रहना है बिल्कुल। अब इस स्टॉक के बारे में सीधे आपको लेके चलता हूं। ये कंपनी कौन सी है? Morepen Laboratories लिमिटेड, याद आ गई होगी। देखिए Morepen Laboratories लिमिटेड, अगर मैं आपको अपने, अपने अनुभव के साथ शेयर करूं इस कंपनी को, जब मैं इस कंपनी का ये ग्लूकोमीटर लेके आया था तो मैं घर आके देखा ये कंपनी कौन सी है। तो जब देखा इस ग्लूकोमीटर में, क्योंकि भाई रेगुलर बेसिस पे जो भी जिसको घर में या फैमिली मेंबर्स में किसी को भी डायबिटीज है तो उसके घर में ग्लूकोमीटर जरूर होता है, तो इसीलिए ये मोरपेन लेबोरेटरीज तब नजरों में आया। और इसीलिए मैं कहूंगा ऐसी छोटी-छोटी कंपनी जरूर है, बहुत मतलब उनके प्रोडक्ट्स को आप जरूर यूज करते हैं लेकिन उन कंपनीज के नाम को नहीं जानते। लेकिन जब आप सर्च करोगे, उन कंपनीज को देखोगे, तब आप कहोगे wow, there is lot of investment opportunity in the stock also. मौका मिलता है और मौका की बात तो हम आपको टाइम पे लेके आते हैं। देखिए मोरपेन लेबोरेटरीज बहुत ही बढ़िया, और साथ के साथ न केवल इस प्रोडक्ट ग्लूकोमीटर बल्कि एक्टिव फार्मा इंग्रेडिएंट्स की भी जरूरत है। देखिए आज की डेट में। और मोरपेन लेबोरेटरीज, जैसा कि मैंने आपको कहा कि छोटा-छोटा स्टॉक, छोटी-छोटी कंपनीज, बट मार्केट कैपिटलाइजेशन 3000 करोड़ पहुंच चुका है, क्योंकि प्राइस 65 पे पहुंच चुका है। लेकिन जब हम आपके लिए स्टॉक लेके आए थे तो इसका प्राइस वन बाई थर्ड था, मतलब 23-24 के आसपास इसका प्राइस था जब फर्स्ट टाइम हम अगस्त के टाइम फ्रेम पे हमारी नजरों में ये स्टॉक आया। और खासकर डेट ना के बराबर है तो स्टॉक आपको और ज्यादा पसंद आता है। प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ की बात करें, अभी मैं अगर आपको नंबर्स दिखाऊं तो आप कहोगे वाह यार ये नंबर्स तो काफी अच्छे दिख रहे हैं।
ये देखिए, ये प्रॉफिटेबिलिटी किस तरीके से रेवेन्यू ग्रोथ हुआ, किस तरीके से प्रॉफिट ग्रोथ ओवरऑल हो रहा है, आप ये देख सकते हो। 100-200 करोड़ का रेवेन्यू आज की डेट में 800 या फिर 1000 करोड़ के पास गया है। प्रॉफिटेबिलिटी जो स्टार्टिंग के दिनों में लॉसेस का इसने सामना किया, आज की डेट में आप देखिए 40 करोड़ 80 करोड़ का प्रॉफिट, प्रॉफिटेबिलिटी आपके सामने है और रेवेन्यू ग्रोथ आपके सामने है, तो आपको क्या यार बहुत ही बढ़िया बात है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। अब जरा चलते हैं कुछ महीने पहले, कुछ महीने पहले यानी कि स्टार्ट करूंगा मैं ये स्टॉक को। मोरपेन लेबोरेटरीज जब हमारी नजरों में आया था वीकली चार्ट्स पे, पहली रैली के बाद पहली करेक्शन, दूसरी रैली के बाद दूसरी करेक्शन, और जब ये दूसरी करेक्शन आई थी वो भी वीकली पे बुलिश क्रॉस बनने के बाद आई थी। तब हमने आपको क्लियरली कहा था कि ये स्टॉक में रैली जो आएगी ये क्योंकि जो करेक्शन आई है बिल्कुल खत्म वॉल्यूम के साथ आई है। ये देखिए जरा, और कितना प्राइस था, 23 रुपीज, आप देख सकते हो 22.95, और अगस्त 1 का ये वीडियो था। उसके बाद रिसेंटली हम आपके लिए फिर से इस वीडियो को लेके आए थे, यानी कि दिसंबर 5 को। अब आपको यार दिसंबर 5 को भी वीडियो लेके आए थे, ये देख सकते हो आप क्लियरली, आपके सामने ये वीडियो है, अगस्त का वीडियो, दिसंबर के वीडियो को आप क्लियरली देखें किस तरीके से इस स्टॉक ने क्या जंप दिया। वाह, 7 रुपए से ये बॉटम इसने जो बनाया वहां से स्टार्ट हुआ बॉटम, और इस पे फिर से हम वीकली चार्ट की बात कर रहे थे और आपको जिस तरीके से ये हायर लो हायर हाई का स्ट्रक्चर बना रहा था और कह रहे थे भैया ये 34 रुपये का जो 34 रुपीज का लेवल है ये ब्रेकआउट का एरिया है, और ये ब्रेकआउट जाने से पहले आपको फिर करेक्शन देगा, यानी कि फिर से अपॉर्चुनिटी देगा। यानी कि दिसंबर के महीने में आपको तैयार कर दिया गया था कि भाई मालामाल होने के लिए तैयार हो जाओ, और आज की डेट में आप मालामाल हुए या नहीं हुए वो आप देखिए, लेकिन लर्निंग बहुत ही छुपी हुई है इस स्टॉक के अंदर। अब मैं आपको लेके चलता हूं इस लर्निंग, जरा देखिए सबसे पहले क्यों ये स्टॉक हमारी रडार में आया, कैसे ये स्टॉक हमारी रडार में आया, मंथली चार्ट को देखते हैं और मजा आएगा आपको। फार्मा बड़ी बुरी हालत थी, किस तरीके से गिरा, लेकिन अप्रैल के महीने में पिछले साल जब गिरावट आई थी, यानी कि मार्च अप्रैल के महीने में 6 से 7 रुपए के लेवल तक ये स्टॉक गया था। उसके बाद अप्रैल में बड़ी तेजी आती है, तेजी आने के बाद मई के महीने में करेक्शन आती है, करेक्शन के बाद जून के महीने में रैली आती है। इस चार्ट को हम क्या कहते हैं, ये पर्टिकुलर देखिए बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल, जिसको हम कहते हैं पानी पीने वाला सिस्टम, यानी कि भाई बहुत तेज दौड़ेगा तो थोड़ा सा हॉल्ट जरूर आएगा, फ्रेश एनर्जी जनरेट करेगा, पानी पिएगा, फिर से स्टॉक में दिखेगी रैली। और उसके बाद आप देख सकते हो धीरे धीरे करके पूरा कंसोलिडेशन फेज, और इसीलिए ये 34 का लेवल हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था। क्यों था? क्योंकि ये हमारा ब्रेकआउट लेवल था और दिसंबर में हमने इसको ट्रैक जरूर किया। अब चलते हैं इस स्टॉक के लेवल्स की तरफ। देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इस स्टॉक में जब करेक्शन चल रही थी, करेक्शन के बाद ये वो टाइम था जब हम इस स्टॉक को देख रहे थे, समझ रहे थे अगस्त में। और अगस्त में इसने न केवल देखिए, आप देखिए ये रैली दी थी बढ़िया वाली, फिर से डाउन, फिर से रैली, और पूरा का पूरा स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो एक हायर हाई हायर लो का स्ट्रक्चर बनता हुआ दिख रहा था और मेजर पार्ट था इस लेवल को पार करना। दिसंबर के टाइम फ्रेम पे ये गया था इन लेवल्स पे, देखिए इस लेवल पे जरूर गया था। और मैं आपको बार दिसंबर में भी मैं आपको यही कह रहा था कि ये जो लेवल बन रहा है ना, ये अगली एक करेक्शन और आएगी तो वो आपको और बढ़िया अपॉर्चुनिटी देगी। ये देखिए ये करेक्शन लेवल था वीकली चार्ट्स पे। उसके बाद फिर से एक और pull back kind of opportunity आई और आप देख सकते हो ये पुल बैक मैं इसको कहूंगा, देखिए क्या रैली आई। ओवरऑल सिचुएशन ये देखिए अब आप जुलाई से लेके पूरा का पूरा मैं कहूंगा मार्च तक भी, मतलब जुलाई से लेके मार्च तक ये मान के चलिए 6-7 महीना एक फ्लैट करेक्शन। कई लोग इसको कहेंगे कि भैया ट्रायंगल पैटर्न बना दिया, हम इसको कहेंगे कि डिमांड जो है वो बढ़ती गई, सप्लाई देखिए हुई नहीं। भाई डिमांड बढ़ती गई, सप्लाई वही रही, और डिमांड जब बढ़ेगी तो आपको पता ही है भाई धमाका होगा, और वो धमाका आपके सामने हुआ। ओवरऑल पिक्चर अगर देखा जाए, अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो ये देखिए रिटर्न्स, मान लीजिए आपने यहां पे इसको 34 के लेवल के ब्रेकआउट के पास खरीदा, मैं मान के चल रहा हूं बिल्कुल सेफ एंट्री 34 के राउंड आपने खरीदी और ये गया 65, मतलब ऑलमोस्ट 90% रिटर्न। और अगर आपने इन लेवल्स पे खरीदा है तो कुछ महीनों के अंदर, यानी कि एक दो महीने के अंदर, अगर आपने इन लेवल्स पे खरीदा यानी कि नवंबर दिसंबर में खरीदा तो आप ये मान के चलिए 4 महीने के अंदर अगर आपने इसको इन लेवल्स पे कहीं पे भी खरीदा है, क्योंकि आप वीकली चार्ट्स पे प्ले कर रहे हो तो यानी कि आपका स्टॉप लॉस भी थोड़ा सा डीप जरूर होगा, ये मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं। यानी कि ये स्टॉप लॉसेस देखिए एक बार भी कोई स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, हमेशा हायर लो बने हैं और डिमांड जो है वो बढ़ती गई। और भी सेफ एंट्री की अगर मैं बात करूं, द सेफेस्ट एंट्री ये, लेकिन हमेशा मूविंग एवरेज के नियर खरीदते हो तो रिस्क बहुत कम होता है। अब कोई कहेगा कि मैं इस स्टॉक को अब 65 के लेवल पे खरीदूंगा, तो देखिए कितना रिस्क है, आप कहां पे अपना स्टॉप लॉस लगाओगे, तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको इग्नोर ना करें। ये मैं आपको क्यों कह रहा हूं इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि हमेशा आपको कभी भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है तो ऑलवेज आपको अपने रिस्क को पहले देखना है। समझ रहे हो इस बात को आप? ये जो लेवल था, जो ब्रेकआउट में आपको कह रहा था 34 के लेवल का, और उसका पुल बैक आप देखिए, फिर रैली, फिर एक छोटी करेक्शन और बिल्कुल धमाका। अब होता क्या है देखिए, जैसे कि यहाँ पे आपने देखा, आपने डेली के हिसाब से मान लो यहाँ पे खरीदा और ये आपका स्टॉप लॉस इस रेंज में आपका स्टॉप लॉस था, या आपने यहाँ से बाइंग स्टार्ट करी। इवन इस करेक्शन को भी अगर आप बाई कर रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे, यानी कि आपको पता है कि आपका रिस्क कितना है, तो रिस्क को समझना इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको यही कहूंगा, दिसंबर वाली, अगस्त वाली दोनों वीडियोस को देखें और समझें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि तब तक प्राइस मूव नहीं किया था, प्राइस तो अब मूव किया है पिछले एक महीने के अंदर। और न केवल इस स्टॉक को बल्कि आने वाले कुछ महीनों में बहुत सारे फार्मा स्टॉक्स आपको अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं, तो जरूर एनालाइज करें फार्मा स्टॉक्स को भी। एंड वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को। Thank you. Video को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.